तो गाइस मैं हूं एक क्रोकोडाइल और मुझे ज्वाइन करना है सुपर एनिमल्स का ग्रुप। ये लोग कितने ज्यादा खतरनाक है, मुझे इनको ज्वाइन करना है। बस दिक्कत ये है कि ये बहुत ही ज्यादा बड़े और पावरफुल हैं और मैं तो एक बहुत ही ज्यादा छोटा क्रोकोडाइल हूँ। क्या ये मुझे अपने ग्रुप में लेंगे? मुझे इनसे पूछना पड़ेगा।
रुक जाओ बच्चे, अगर तुम्हें ये एनिमल ग्रुप ज्वाइन करना है तो तुम्हें जायंट क्रोकोडाइल बनना पड़ेगा।
क्या जायंट क्रोकोडाइल? पर मैं कैसे बनूंगा, मैं तो एक बच्चा हूँ।
अगर तुम ये चिकन खाते हो तो तुम अपग्रेड हो सकते हो एक खतरनाक क्रोकोडाइल में।
क्या सही में इस चिकन को खाने से मैं अपग्रेड हो जाऊंगा? चलो फटाफट से इस चिकन को खा लेते हैं। अम नम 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 नम। और गाइस ये क्या, मैं तो यहाँ पर सही में अपग्रेड हो चुका हूँ एक बढ़िया से क्रोकोडाइल में। चलो इनको चलकर बोलते हैं कि ये मुझे अपने ग्रुप में ले ले। मेरी बात सुनो, प्लीज प्लीज मुझे अपने ग्रुप में ले लो।
बच्चे, हम तुम्हें अपने ग्रुप में नहीं ले सकते क्योंकि तुम बहुत ज्यादा छोटे हो। इस ग्रुप का नाम है जायंट सुपर एनिमल्स और तुम तो बहुत ही स्मॉल हो। अगर तुम जायंट बन जाते हो तो तुम हमारे ग्रुप में आ सकते हो। बस तुम्हें अपग्रेड होना पड़ेगा एक जायंट क्रोकोडाइल में।
बच्चे, अपग्रेड तो तुम हो जाओगे, बस एक छोटी सी दिक्कत है।
अरे क्या दिक्कत है, जल्दी बताओ।
हमने एक नए जायंट सुपर एनिमल को बुला लिया है, वो यहाँ पर कभी भी आता होगा। उसके बाद हम चारों की टीम बन जाएगी, फिर तुम नहीं आ पाओगे।
अरे नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मुझे सुपर एनिमल्स के ग्रुप को ज्वाइन करना है, मैं उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ।
पर बच्चे, वो एनिमल थोड़ी देर में आने वाला है, फिर हम चारों एक ग्रुप बनाएंगे।
मेरी बात सुनो, मेरे पास एक आइडिया है। उस सुपर एनिमल को आने में 20 मिनट लगेंगे। अगर 20 मिनट में तुम एक खतरनाक क्रोकोडाइल, अगर 20 मिनट में तुम एक जायंट पावरफुल क्रोकोडाइल बनते हो तो मैं तुम्हें अपने ग्रुप में ले लूंगा।
हाँ, इसने सही कहा, तुम्हारे पास सिर्फ 20 मिनट है।
क्या सिर्फ 20 मिनट? ये तो बहुत ही ज्यादा कम टाइम है।
बच्चे, अब तुम्हारे पास यही टाइम है। अगर तुम्हें सुपर एनिमल्स ज्वाइन करना है तो तुम्हें 20 मिनट के अंदर अपग्रेड होना पड़ेगा। जल्दी करो, तुम्हारा टाइमर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है।
क्या टाइमर भी स्टार्ट हो गया? अरे काइजर, मेरे पास बहुत ही ज्यादा कम टाइम है, मुझे जल्दी से जल्दी जायंट पावरफुल क्रोकोडाइल बनना पड़ेगा अगर मुझे इन जायंट एनिमल्स के ग्रुप को ज्वाइन करना है तो। ये लोग बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, मुझे भी बहुत ज्यादा पावरफुल बनना पड़ेगा अगर मुझे इन्हें ज्वाइन करना है तो। तो चलो फटाफट से चलते हैं, अपग्रेड होते हैं एक खतरनाक से क्रोकोडाइल में। तो गाइस मेरे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है और मुझे जल्दी से जल्दी अपग्रेड होना है दुनिया के सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल में। इसलिए हम लोग आ चुके हैं एक और चिकन खाने, क्योंकि इस चिकन को खाने से मैं अपग्रेड हो सकता हूँ। हल्क चाचा, हल्क चाचा प्लीज मुझे ये चिकन दे दो, मुझे अपग्रेड होना है।
मेरे डोलो शोलो की कसम बच्चे, मैं तुम्हें ये चिकन तो दे दूंगा, पर उसके बदले तुम्हें मेरा एक काम करना पड़ेगा।
क्या? कौन सा काम? जल्दी बताओ, मेरे पास टाइम बहुत कम है।
बच्चे, अगर तुम्हें ये चिकन खाना है तो तुम्हें मेरे लिए प्रोटीन लाना पड़ेगा।
मुझे प्रोटीन बहुत पसंद है। अगर तुम मुझे प्रोटीन का डब्बा लाकर दोगे तो ये पूरा का पूरा चिकन मैं तुम्हें दे दूँगा।
क्या प्रोटीन लाना है? वो तो किसी दुकान पर भी मिल जाएगा। आप इधर ही रुकना, मैं अभी क्या भी लेकर आता हूँ। ये तो बहुत इजी है, मैं इनको प्रोटीन ला कर दूँगा, उसके बदले मुझे वो चिकन मिलेगा और उसको खाने से हम लोग अपग्रेड होने वाले हैं एक खतरनाक से क्रोकोडाइल में। चलो फटाफट से प्रोटीन लेकर आते हैं। तो गाइस मुझे पता चला इस दुकान के अंदर मिलता है बहुत सारा प्रोटीन। अंकल मुझे चाहिए एक बड़ा वाला प्रोटीन का डब्बा, जल्दी जल्दी दे दो।
अरे भैया आप थोड़ा सा लेट हो गए, हमारा सारा का सारा प्रोटीन खत्म हो चुका है। अभी कुछ बॉडी बिल्डर्स आए थे, वो सारा का सारा प्रोटीन ले गए।
क्या सारा प्रोटीन ले गए? अरे ऐसा कैसे हो सकता है? अरे पीछे गोदाम में देखो कुछ तो पड़ा होगा।
अरे भैया नहीं है, वो सब का सब ले गए, वो देखो वो सामने खेल रहे हैं।
क्या सामने खेल रहे हैं? मुझे उनके पास जाना चाहिए। तो गाइस इस दुकान में प्रोटीन तो खत्म हो चुका है, पर सामने कुछ बॉडी बिल्डर्स है जिनके पास वो प्रोटीन है। तो गाइस आप देख सकते हो ये रहे वो सारे के सारे बॉडी बिल्डर्स जो ये प्रोटीन का डब्बा लेकर गए थे। मेरी बात सुनो, मुझे ये प्रोटीन का डब्बा चाहिए, जल्दी से दे दो। ये प्रोटीन का डब्बा मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
अरे अरे रुक जा रुक जा, ऐसे कैसे हम तुम्हें दे दें, ये हमारा प्रोटीन है।
अरे मेरी बात सुनो, जब दुकान पे आएगा तब खरीद लेना, मैं पैसे दे देता हूँ।
नहीं नहीं बच्चे, हम हमारा प्रोटीन किसी को नहीं देते। क्यों भाइयों? Protein protein
Protein protein protein protein.
Protein protein.
अरे मेरी बात सुनो, मैं तुम लोगों को मारना नहीं चाहता, मुझे ये प्रोटीन चुपचाप दे दो।
अरे सुनो सुनो, ये क्या बोल रहा है? ये मेंढक हमें मारेगा।
अबे मेंढक किसको बोला? मैं क्रोकोडाइल हूँ, तेरी ऐसे की तैसी ये ले।
मुझे मारा, मारो इसे, ये हमारा प्रोटीन छीनना चाहता है।
अबे तुम्हारी ऐसी की तैसी, अबे जाना, इतनी सी बॉडी लेकर मुझे मारोगे, तू निकल यहाँ से। अबे टकले तुझे क्या चाहिए? अबे निकलना यहाँ से, इन सबको मुझे मारना पड़ेगा। इधर आ, इधर आ, ये ले।
मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा मेंढक।
मेंढक बोला, मुझे बहुत ही गुस्सा आ चुका है, ये निकल यहाँ से। अब तो मैं इनमें से किसी को भी नहीं छोड़ने वाला। मैं मेंढक नहीं हूँ, मैं हूँ एक खतरनाक सा क्रोकोडाइल। ये ले, ये, ये ले, इनमें से किसी को भी नहीं छोड़ने वाला। मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ चुका है, इन सारे के सारे बॉडी बिल्डर्स को मैं फेंक दूँगा, तोड़ दूँगा, फोड़ दूँगा। ये लो, ये लो, ये प्रोटीन मेरा है और ये प्रोटीन मेरा ही होगा। जितने जने आज मैं इन सबको यहाँ पर मारने वाला हूँ, तू भी निकल यहाँ से। और ये आखिरी बचा है।
मेंढक के बच्चे, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा।
अरे मुझे मेंढक मत बोल, मुझे बहुत ही गुस्सा आता है। आजा तुझे सैर, आजा तुझे सैर करा कर लाता हूँ।
अरे अरे मुझे छोड़ दो, अरे सर, अरे सर।
बोल क्रोकोडाइल सर मुझे छोड़ दो।
अरे क्रोकोडाइल सर मुझे छोड़ दो।
ले छोड़ दिया, निकल यहाँ से। तो गाइस मैंने यहाँ पर इन सारे के सारे बॉडी बिल्डर्स को मार दिया है। मैंने तो इनको बोला ही था सीधा सीधा प्रोटीन का डब्बा दे दो, पर ये नहीं माने। पर अभी आप देख सकते हो ये प्रोटीन का डब्बा मुझे यहाँ पर मिल चुका है। इसको फटाफट से लेके चलते हैं हल्क चाचा के पास, ताकि वो मुझे वो खतरनाक सा चिकन दे सके और मैं अपग्रेड हो सकूँ एक खतरनाक से क्रोकोडाइल में। हल्क चाचा, मैं आ गया आपका प्रोटीन लेकर।
डोलो शोलो की कसम, तुम तो सही में प्रोटीन ले आए।
हाँ, आपका प्रोटीन यहाँ पर आ चुका है, आप ये ले लो और वो चिकन मुझे दे दो।
वाह बच्चे, ये प्रोटीन तो बहुत अच्छा है। अम नम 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 नम।
तो गाइस अभी मुझे यहाँ पर ये बढ़िया सा चिकन मिल चुका है। इन हल्क चाचा का काम करने के बाद फटाफट से इसको खाते हैं और अपग्रेड होते हैं खतरनाक से क्रोकोडाइल में। अम नम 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 नम। वाह, ये चिकन तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी था। और गाइस आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से क्रोकोडाइल में। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। पहले से मैं कितना ज्यादा strong और पावरफुल हो चुका हूँ। पर गाइस क्या आपको लगता है वो सुपर एनिमल्स मुझे ऐसे उनके ग्रुप में लेंगे? नहीं, मुझे एक जायंट पावरफुल मस्कुलर क्रोकोडाइल बनना पड़ेगा अगर मुझे उनके ग्रुप में जाना है तो। तो मेरे पास टाइम यहाँ पर बहुत ही ज्यादा कम बचा है। आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर आप चाहते हो कि ये टाइम थोड़ा धीरे धीरे जाए तो जल्दी जल्दी comment कर दो स्लो द टाइम. अगर आप स्लो द टाइम comment करोगे तो जितना भी टाइम बचा है वो धीरे धीरे जाने वाला है और उसके लिए मुझे थोड़ा ज्यादा टाइम मिल जाएगा अपग्रेड होने के लिए दुनिया के सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल में। तो जल्दी जल्दी comment करो स्लो द टाइम और अपन चलते हैं अपग्रेड होने।
बच्चे, अगर तुम्हें और चिकन चाहिए तो तुम्हें कुछ खतरनाक खतरनाक पहेलियों का जवाब देना पड़ेगा।
क्या पहेलियों का जवाब?
हाँ बच्चे, जितनी ज्यादा पहेलियों का सही जवाब दोगे उतना ज्यादा चिकन तुमको मिलने वाला है। क्या तुम तैयार हो?
अरे यार मेरे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है, पर मेरे पास और कोई चीज भी नहीं है, मुझे ये करना ही पड़ेगा। ठीक है, मैं बिल्कुल तैयार हूँ हर एक पहेली का जवाब देने के लिए।
तो जाओ एक एक करके सब जनों के पास जाकर उनकी पहेलियां सुनो और उनके जवाब दो।
ओके चलो यार फटाफट से चलते हैं और सबका जवाब देते हैं। तो गाइस अभी बारी है सबसे पहली पहेली की। बताओ चीता, सबसे पहली पहेली क्या है?
ओके, तो तुम्हें मेरी पहेली का जवाब देना पड़ेगा और तुम्हें ये चिकन मिल जाएगा। तो मुझे बताओ वो क्या चीज है जो हाथी से भी बड़ी होती है लेकिन उसका वजन कुछ भी नहीं होता?
क्या हाथी से भी बड़ी होती है पर उसका कुछ वजन नहीं होता? ये कैसे हो सकता है? कुछ ना कुछ तो वेट होगा ना। अरे क्या हो सकता है, क्या हो सकता है? ऐसी कौन सी चीज है जो हाथी से भी बड़ी होती है पर उसका वेट नहीं होता? अरे ये कैसे हो सकता है, मुझे तो समझ ना।
बच्चे तुम्हारे पास सिर्फ पांच सेकंड है। एक, दो, तीन।
अरे क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, मुझे नहीं पता।
बच्चे इसका आंसर है हाथी की शैडो, यानी हाथी की परछाई, क्योंकि वो हाथी से भी बड़ी होती है पर उसका वजन कुछ भी नहीं होता।
अरे यार ये कैसा आंसर था, ये तो बहुत ही मुश्किल था।
बच्चे ये चिकन तो तुम नहीं जीत पाए, अब अगले पर जाओ।
अच्छा ठीक है, तो कैसा सबसे पहली पहेली तो मैं यहाँ पर हार चुका हूँ, अब मुझे सेकंड पर जाना चाहिए। बताओ अंकल, आपकी कौन सी पहेली है?
बच्चे ये पहेली बहुत ही ज्यादा आसान है, अगर तुमने इसको आंसर दे दिया तो तुम्हें ये चिकन मिल जाएगा।
हाँ बताओ बताओ।
तो मुझे बताओ, पैसे को दुगना करने का सबसे आसान तरीका कौन सा है?
क्या पैसे को दुगना करने का तरीका सबसे आसान वाला क्या हो सकता है, क्या हो सकता है? पैसे को दुगना करने का तरीका क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, मुझे समझ ना। हाँ, अगर हम पैसे को मिरर के सामने रख दें तो वो डबल हो जाएगा।
बहुत बढ़िया बच्चे, बिल्कुल सही जवाब। अगर पैसे को आईने के सामने रखते हैं तो वो डबल हो जाता है। ये चिकन तुम्हारा हुआ।
क्या सही में?
हाँ बच्चे, ये चिकन तुम्हारा हुआ।
अरे गाइस आप देख सकते हो ये चिकन मुझे यहाँ पर मिल चुका है, इसको फटाफट से खा लेते हैं। अम नम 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 नम। और गाइस आप देख सकते हो इस चिकन को खाने के बाद मैं तो अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से क्रोकोडाइल में। चलो अब चलते हैं अपनी अगली पहेली की तरफ। मैं तो बहुत खतरनाक हो चुका हूँ।
बच्चे अब तुम्हारी बारी अगली पहेली की। मुझे बताओ ऐसी कौन सी चीज है जो बारिश में चाहे कितना भीगे वो कभी गीली नहीं हो सकती?
क्या क्या वापस बोलना।
बच्चे आखिरी बार बोलूंगा, ऐसी कौन सी चीज है जो बारिश में चाहे जितनी भीगे जितनी गीली हो वो कभी गीली नहीं हो सकती?
अरे ये कैसा क्वेश्चन है, बारिश में तो कुछ भी चीज जाती है तो वो गीली हो जाती है। क्या हो सकता है इसका आंसर, मुझे तो समझ नहीं आ रहा। ऐसी कौन सी चीज है जो बारिश में जितना भीगे वो कभी गीली नहीं हो सकती? क्या हो सकता है, क्या हो सकता है? अरे अंकल मुझे नहीं पता इसका आंसर, आप ही बता दो।
बच्चे दुनिया में सिर्फ एक ऐसी चीज है जो बारिश में जितना भीगे वो कभी गीली नहीं होती, वो है पानी।
क्या पानी? अरे यार सही बात है, पानी जितना भी गीला हो जाए वो तो ना भीगेगा, वो तो हमेशा पानी रहेगा। अरे यार इनका क्वेश्चन भी बहुत ही खतरनाक था। अब बारी है आखिरी पहेली की, मुझे कैसे भी करके इसको सॉल्व करना ही पड़ेगा। बताओ अंकल आपकी पहेली क्या है?
बच्चे ये है तुम्हारी आखिरी पहेली, तुम्हें इसे सॉल्व करना ही पड़ेगा अगर तुम्हें ये चिकन चाहिए तो।
अरे हाँ हाँ मैं बिल्कुल तैयार हूँ, बताओ बताओ।
तो मुझे बताओ, एक टकली लड़की ऑटो में बैठकर जा रही थी, अब बताओ उसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे?
एक टकली लड़की ऑटो में बैठकर जा रही थी, उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? A bald woman going in auto.
नहीं बच्चे, गलत जवाब।
क्या हो सकता है, क्या हो सकता है? एक टकली लड़की ऑटो में बैठकर, टकली लड़की ऑटो में, टकली लड़की ऑटो में। एक सेकंड मुझे पता है, एक टकली लड़की ऑटो में बैठकर जाती है तो इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
बताओ बच्चे।
ऑटोमेटिकली, मतलब ऑटो में टकली।
ऑटोमेटिकली, बिल्कुल सही जवाब। बच्चे ये चिकन तुम्हारा हुआ।
और गाइस आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दे दिया है और ये खतरनाक सा चिकन मेरा हो चुका है। जल्दी से इसको खा लेते हैं। अम नम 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 नम। और गाइस आप देख सकते हो इस चिकन को खाने के बाद मैं तो कितना ज्यादा बड़ा हो चुका हूं। मैं तो अपने आप को एक बारी में देख भी नहीं पा रहा। मैं तो सही में बहुत ही ज्यादा जायंट क्रोकोडाइल यहाँ पर बन चुका हूं। पर गाइस सर जो वो सारे के सारे सुपर एनिमल्स थे वो बिल्डिंग से भी बहुत ही ज्यादा बड़े और मैं तो इस पेड़ से भी छोटा हूं। मतलब अभी भी मैं अपग्रेड नहीं हुआ हूँ दुनिया के सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल में। तो मैं तो जब तक नहीं रुकने वाला, जब तक मैं दुनिया का सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल नहीं बन जाऊं, तो फटाफट से चलते हैं, अपग्रेड होते हैं दुनिया के सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल में।
तुम लोगों का स्वागत है दुनिया के सबसे खतरनाक चैलेंज में। आज हमारे तीनों कंटेस्टेंट आ चुके हैं इस चैलेंज को जीतने के लिए, और आएंगे भी क्यों ना, क्योंकि इस चैलेंज में जो भी जीतेगा वो अपग्रेड होने वाला है दुनिया के सबसे खतरनाक ऑस्ट्रिच या फिर क्रोकोडाइल या फिर वेनम, वो तो डिपेंड करता है कौन जीतेगा।
अरे थैनोस अंकल जल्दी बताओ, मेरे पास टाइम बहुत कम है।
अभी लो बच्चे, यहाँ से तुम्हें चैलेंज शुरू करना है। सबसे पहला कोर्स आएगा ये फैन चैलेंज। तुम्हें यहाँ पर चलकर इसको क्रॉस करना है बिना नीचे गिरे। अगर तुम गिरे तो डिस्क्वालीफाई। उसके बाद ये ग्रास कोर्स, ये तो दिखने में नॉर्मल ग्रास है पर इसके बीच बीच में खड्डे और तुम कभी भी नीचे गिर सकते हो। तो तुम में से यहाँ पर जो नीचे गिरेगा वो हो जाएगा डिस्क्वालीफाई। उसके बाद अगर गलती से तुम आगे पहुंच गए तो यहाँ से तुम्हें कूदना पड़ेगा इस ब्लिम्प के ऊपर। उसके बाद इन बॉल्स के ऊपर से जंप करते करते तुम्हें ये खतरनाक सा चैलेंज भी करना पड़ेगा। ये डोर अपने आप चालू बंद चालू बंद होता है, तुम्हें इसको क्रॉस करते करते इस बाइक पर जाना है और इस बाइक को भगाते भगाते खुदा कर लेकर जाना है इन कंटेनर्स के बीच में से, और जो भी पहुंचेगा फिनिशिंग लाइन पर उसको मिलने वाली है ये चमचमाती हुई ट्रॉफी और तीन तीन मुर्गियां। समझ गए ना, ये चैलेंज बहुत इजी है।
अरे कहां से इजी है, ये चैलेंज तो बहुत ही हार्ड है, मैं नहीं जाऊंगा पहले।
ओए तुम सब डरते हो, मैं किसी से नहीं डरता। मैं ये चैलेंज कर कर दिखाऊंगा, इनमें से मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता। ये देखो कितना बढ़िया जंप मैंने मारा, एक और बार सारा का सारा कंप्लीट कर दिया।
और काइजर ये क्या, वेनम ने तो एक ही बारी में ये वाला कोर्स कंप्लीट कर दिया है। अगर आप चाहते हो मैं भी ये कोर्स एक ही बारी में कंप्लीट करूं तो comment कर दो गुड लक क्रोकोडाइल, वरना ये मेरे लिए बहुत ही मुश्किल होने वाला है। और ये क्या, ये वेनम का बच्चा तो सीधा सीधा चलते हुए जा रहा है।
हा हा हा, मैं नीचे नहीं गिर सकता, हट जाओ, मैं जीतने आया हूँ और मैं जीत कर रहूंगा। आ, मुझे बचाओ, ये क्या हो गया?
और ये क्या, वेनम तो सीधा नीचे जा रहा है और ये हो चुका है डिस्क्वालीफाई।
बच्चों वेनम बहुत ही आगे पहुंच गया, पर इतना नहीं कि वो चैलेंज जीत जाए। तो अगर तुमको ये चैलेंज जीतना है तो तुम्हें फिनिशिंग लाइन तक पहुंचना पड़ेगा।
और गाइस आप देख सकते हो अभी ये ऑस्ट्रिच यहां से निकल चुकी है इस चैलेंज को करने के लिए।
मैं ये चैलेंज जीत कर आऊंगी।
पक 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 हट जाओ।
और गाइस इसने भी ये पहला कंप्लीट कर लिया। मुझे लगता है ये पहला वाला वैसे ही इजी है। यहाँ पर तो ये ऑस्ट्रिच पक्का गिरने वाला है, मुझे पता है। अरे ये क्या, ये तो फिर से सीधा सीधा जाता जा रहा है। ये क्या, इसने भी कंप्लीट कर लिया।
पक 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 मैं ये चैलेंज जीत कर आऊँगी, हट जाओ।
और ये बढ़िया सी लैंडिंग यहाँ पर ब्लिम्प पर हो चुकी है। अब इन सारी की सारी बॉल्स के ऊपर कूदते कूदते उधर तक पहुँचना पड़ेगा। अरे ये कहा जा रही है, सीधा डायरेक्ट थर्ड बॉल पर कूदी और ऑस्ट्रिच भी यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो चुकी है। अरे काइजर मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है, क्या मैं ये कर पाऊँगा?
बच्चे जल्दी जाओ।
अरे हाँ मेरे पास टाइम बहुत कम है, चलो फटाफट चलते हैं। सारे के सारे लोग उधर से गए थे पर हम जाएँगे इधर से। नहीं नहीं मैं इधर से नहीं जाऊँगा, मुझे डर लग रहा है। सबने वहाँ से क्रॉस किया है तो मैं भी वहीं से क्रॉस कर लेता हूँ, फालतू में होशियार बनने की जरूरत नहीं है। यहाँ से लगाएँगे बढ़िया जंप और ये क्रॉस कर लिया और ये दूसरा भी क्रॉस कर लेंगे, डन। और ये आखिरी जंप और लेट्स गो गाइस। अभी आप देख सकते हो अभी हम पहुँच चुके हैं अपने सेकंड ऑब्स्टेकल की तरफ। अभी जाएँगे अपन इधर इधर इधर, सूंघते सूंघते हमें जाना पड़ेगा। आराम से आराम से, गिरना नहीं है नीचे। यहाँ से इधर मुड़ जाते हैं, आराम से आराम से, नीचे नहीं गिरना। यहाँ पर मुझे खड्डा दिखाई दे रहा है, यहाँ से जाएँगे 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 और ये बहुत ही बढ़िया, ये मैंने इजीली यहाँ पर क्रॉस कर दिया है। इसके बाद खाएँगे थोड़ा सा करंट और लैंड करेंगे इस ब्लिम्प पर। बहुत ही बढ़िया लैंडिंग भी यहाँ पर हो चुकी है। तो गाइस हमें इधर से जंप करना इस बॉल के ऊपर, लेट्स गो। और ये और ये बढ़िया सा जंप यहाँ पर हो चुका है। इसके बाद हमें डायरेक्ट कूदना है सेकंड बॉल पर, पर बीच में ये खतरनाक फैंस आ रहे हैं। ये लेट्स गो, ये लेट्स गो। और ये बढ़िया सी लैंडिंग हो चुकी है सेकंड बॉल पर, पर अभी भी दो बॉल्स पर कूदना बाकी है। तो गाइस जल्दी जल्दी comment कर दो जंप, अगर आप चाहते हो मैं आखिरी बॉल तक डायरेक्ट पहुँच जाऊँ। अगर आप comment नहीं करोगे तो मैं जंप नहीं कर पाऊँगा, इसलिए जल्दी जल्दी comment कर देना जंप। और यहाँ से करते हैं बढ़िया जंप। और ये क्या, मैं कहाँ जा रहा हूँ? मैं तो सीधा नीचे जा रहा हूँ, मुझे बचाओ। और ये कहाँ पर लैंड हो गया? जल्दी खड़ा हो, जल्दी खड़ा हो, मैं नीचे गिर जाऊँगा, बचाओ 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 बचाओ। और ये क्या ही बच चुका हूं मैं। तो गाइस सर मैं तो यहाँ पर बहुत ही खतरनाक तरीके से बच चुका हूं। अब ये अमर, अब हमें ये खतरनाक सच है, अब हमें खतरनाक से ये डोर वाला भी करना पड़ेगा। ये देखो ये आता है और चला जाता है, फिर ये आ जाता है। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कैसे करूँगा, पर करना तो पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर बिल्कुल तैयार हूँ जंप करने के लिए। ये आएगा और इसके ऊपर जंप करेंगे, लेट्स गो. बढ़िया जंप यहाँ पर कर लिया। जल्दी खड़े हो जा, खड़े हो जा, गिर जाऊँगा मैं, गिर जाऊँगा मैं, गिर जाऊँगा, मुझे नहीं गिरना, मुझे नहीं गिरना, मुझे नहीं गिरना। और ये क्या, मैंने यहाँ पर ये कंप्लीट कर लिया एक ही बारी में बिना गिरे। तो गाइस सर मैं तो सही में बहुत ही ज्यादा आगे आ चुका हूँ।
बच्चे ये आखिरी स्टंट होने वाला है, अगर तुमने ये कर दिया तो वो सारी मुर्गी तुम्हारी हो जाएगी, तो वो सारा चिकन तुम्हारा हो जाएगा।
तो गाइस सर जल्दी जल्दी तैयार हो जाओ और comment में लिख दो गुड लक क्रोकोडाइल। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी लाइक कर दो वरना मैं नीचे गिर जाऊँगा।
और गाइस यहाँ से अपन आराम से जाएंगे, आराम से जाएंगे। हमें उस खतरनाक से बॉक्स के अंदर जाना है। मुझे लगता है मुझे बड़ा रनअप लेना चाहिए, तभी मैं कूद पाऊंगा सीधा उन कंटेनर्स के बीच में। तो यहां से रनअप हमने ले लिया है। जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर देना और फुल स्पीड में अपनी, और हमारी बाइक यहां पर कूद चुकी है। क्या हम लोग अंदर जा पाएंगे? मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता। और ये क्या ही बढ़िया लैंडिंग मैंने यहां पर कर ली है और आप देख सकते हो सीधा फिनिशिंग लाइन पर हम लोग आ चुके हैं और मुझे ये चमचमाती हुई ट्रॉफी मिल चुकी है जिसका मुझे कुछ काम नहीं है। अगर आप में से किसी को चाहिए हो तो बता देना, इसका गिव अवे कर दूंगा। पर मुझे चाहिए वो है ये तीन तीन चिकन। इन तीनों चिकन को खाने के बाद मैं तो बहुत ही खतरनाक क्रोकोडाइल में अपग्रेड होने वाला हूं। तो चलो यार बिना किसी देरी के इसको खा लेते हैं। सबसे पहले इसकी बारी, अम नम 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 नम। अब बारी सेकंड चिकन की, अम नम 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 नम। अब बारी इस आखिरी चिकन की, जल्दी जल्दी इसको खा लेते हैं। अम नम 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 नम। और गाइस आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से क्रोकोडाइल में। ये क्रोकोडाइल कितना ज्यादा खतरनाक है, आप देख सकते हो मैं कितना ज्यादा जायंट और पावरफुल क्रोकोडाइल बन चुका हूं। मैं तो यहाँ पर सही में बहुत ही ज्यादा strong हो चुका हूं। इसका मतलब मैं आखिरकार उन सुपर एनिमल्स को ज्वाइन कर पाऊंगा। तो बिना किसी देरी के चलते हैं और ज्वाइन करते हैं सुपर एनिमल्स का ग्रुप। मैं आ गया, मैं आ गया, मैं दुनिया का सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल बन चुका हूं। मैं आपकी सुपर एनिमल गैंग ज्वाइन करना चाहता हूं।
अरे ये क्या हो गया, तुम दोनों तो साथ में आ गए। हमने ये तो सोचा ही नहीं था कि क्रोकोडाइल और ये खतरनाक मॉन्स्टर रैट दोनों साथ में आ जाएंगे। अब क्या होगा?
मैंने तो बोला ही था कि क्रोकोडाइल को मत बोलो। अब ये दोनों साथ में आ गए, अब क्या करेंगे?
अरे ये क्रोकोडाइल कौन है? इसको भगाओ यहाँ से, मैं ग्रुप ज्वाइन करूंगा।
ऐसे कैसे तू ग्रुप ज्वाइन करेगा? मैंने भी मेहनत करी है, मैं ग्रुप ज्वाइन करूंगा।
नहीं, मैं करूंगा।
नहीं, मैं करूंगा।
मेरी बात सुनो, मेरे पास एक आइडिया है। हमें ये भी पता चल जाएगा कि इन दोनों में से कौन खतरनाक है, फिर हम उसे ही ग्रुप में लेंगे। तुम दोनों आपस में लड़ो और जो भी जीतेगा वो हमारा ग्रुप ज्वाइन करेगा।
हाँ मुझे मंजूर है।
मुझे भी।
मैं इसे नहीं छोड़ने वाला, इस चूहे के बच्चे को बहुत मारूंगा।
मैं भी तुझे नहीं छोड़ूंगा मेंढक, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा क्रोकोडाइल।
आजा आजा आजा, इस चूहे को तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। अरे ये कहां फेंक दिया?
हा, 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 मैं तुझे खत्म कर दूंगा, मैं उनका ग्रुप ज्वाइन कर कर रहूंगा।
ऐसे कैसे तू ज्वाइन करेगा? मैंने इतनी ज्यादा मेहनत करी है, मैं एक पिद्दी सा क्रोकोडाइल था, पर अब मैं दुनिया का सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल बन चुका हूं। मैं इस चूहे को नहीं छोड़ने वाला। ये ले, अरे ये तो मुझे ही मारता जा रहा है।
हा, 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 तू मेरा कुछ नहीं कर सकता।
अच्छा अभी बताता हूँ, ये ले।
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा क्रोकोडाइल।
तो गाइस सर जितना मैंने सोचा था उससे तो ये चूहा खतरनाक है, पर फिर भी हम इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले, क्योंकि मैं हूँ क्रोकोडाइल और चूहा तो चूहा हुए, क्रोकोडाइल ज्यादा खतरनाक हुए। ये ले इधर, आज इसको मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला।
मुझे उनका ग्रुप ज्वाइन करना है और मैं कर कर रहूंगा।
तू मेरा हक नहीं छीन सकता। मैं कौन सा हक छीन रहा हूँ? मैं किसी का हक नहीं छीन रहा। तू इधर आ, ये निकल यहाँ से। तो गाइस ये चूहा तो बहुत ही ज्यादा परेशान कर रहा है, चपड़ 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 करे जा रहा है। इसको लगता है जल्दी से जल्दी खत्म करना पड़ेगा। तो इसके पास चलते हैं और इसको मारते हैं खतरनाक सा पंच। ये निकल यहाँ से, मुझे बचाओ। इसको कुछ खतरनाक खतरनाक मूव हमारे दिखाने पड़ेंगे। ये निकल यहाँ से लात का। मैं इसे अब तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। अब मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ चुका है, मुझे इसको अपनी क्रोकोडाइल की पावर्स दिखानी पड़ेगी। चूहे के बच्चे, आज मैं तुझे खत्म कर कर रहूंगा। ये ले, आज मैं इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। इसको मारता जाऊंगा, इसको मारता जाऊंगा जब तक ये वापस से छोटा चूहा नहीं बन जाता। तो गाइस इस चूहे की तो हालत यहाँ पर हमने खराब कर दी है, हमने इसको तबाह कर दिया है। मैंने बोला था मेरे से पंगा मत ले, ये नहीं माना, तो चल निकल यहाँ से। इस चूहे को फाइनली हमने यहाँ पर खत्म कर दिया है। और गाइजर मैं दुनिया का सबसे खतरनाक क्रोकोडाइल भी यहाँ पर बन चुका हूं। चलो फटाफट से चलते हैं, आखिरकार मैं उन एनिमल्स का सुपर ग्रुप ज्वाइन कर पाऊंगा। आ गया मैं।
बच्चे तुम्हारा स्वागत है सुपर एनिमल ग्रुप में।
हाँ, तुम्हारा स्वागत है हमारे एनिमल ग्रुप में, और तुम बहुत ज्यादा खतरनाक हो, इसलिए हम तुम्हें हमारे ग्रुप का लीडर बनाते हैं।
क्या सही में लीडर? ये मजा आ गया। अरे सॉरी सॉरी। तो गाइस आप देख सकते हो मैं इतना ज्यादा खतरनाक क्रोकोडाइल बन चुका हूं कि इन्होंने मुझे अपना लीडर बना दिया है। अब इससे ज्यादा अच्छा तो क्या हो सकता है। मैं बन चुका हूं सुपर एनिमल ग्रुप का लीडर। जब ये वीडियो स्टार्ट हुई थी बस मैं उनका छोटा सा साथी बनना चाहता था और मैं कितना कमजोर था, पर अब मैं दुनिया का सबसे खतरनाक एनिमल यहाँ पर बन चुका हूं। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं कि वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वापस जाके ज्वाइन फॉलो करना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।